दोस्तों, अंग्रेजी में कहावत है, if you can not convince them confuse them, और बिल्कुल ऐसा ही एनटीए करती आ रही है। हमने देखा कि जो सवाल सुप्रीम कोर्ट ने पूछे, सुप्रीम कोर्ट ने कल यानी ट्यूसडे को एक नोटिस जारी किया एनटीए को और वो सभी सेंटर्स पे जहां पे कि गड़बड़ियां हुई हैं, उनसे ये कहा कि भैया ऐसा क्यों हुआ है, आप इसका प्रॉपर जवाब दो। और एनटीए ने आज एक बहुत ही लंबा चौड़ा जवाब दिया है, मैं आपको दिखाऊंगा। ये एनटीए की पीडीएफ है जो उन्होंने आज दी है, और ये पूरी पीडीएफ पढ़ने के बाद आपको एक ही फीलिंग आएगी कि मैं, मैं ही पागल हूं जो मैंने पढ़ा, मैं ही पागल हूं जो मैं इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहा था। यही फीलिंग आती है। अभी कुछ दिनों पहले इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें सवाल बहुत सारे आए, काफी जेन्युइन सवाल आए, लेकिन उनके जवाब क्या आए ये कोई नहीं समझ पाया कि ये बोलना क्या चाह रहे हैं। आखिरी में बस यही लग रहा था कि भाई साहब सौ दो सौ ज्यादा ले लो, लेकिन हमको बता दो क्लियरली कि क्या कहना चाह रहे हो। आखिरी में कह दिया कि सारी बात हो गई, ऊपर जाके चाय वाय रखिए, बिस्किट रखे, खा पी के निकल जाओ। तो मतलब ठीक है, समझते हैं, आइए इसको भी समझते हैं। उसके पहले मैं आपसे दो से तीन महत्वपूर्ण बातें और शेयर करना चाहता हूं। देखिए लेटेस्ट क्या चर्चाएं चल रही है मैं आपको बताता हूं। ट्यूसडे यानी कि कल सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर नोटिस भेजा और ये क्वेश्चन किया कि जो एग्जाम है ये प्रॉपर फेयर मीन से नहीं ली गई है and you have to give the answers, जिसके रिस्पॉन्स में आज एनटीए ने आंसर दिया है। अभी भी एक वर्डिक्ट पेंडिंग है कि जो Re-Evaluation की चर्चाएं चल रही हैं उस पर क्या Conclusion आएगा, ये शायद हमें आज तक पता चल जाए। और जो फाइनल Conclusion है neet का क्या होगा, Re-NEET होगी या नहीं होगी, इसमें भी थोड़ा समय लगेगा। एटलीस्ट एक से दो हफ्ते का टाइम मैं मान के चल रहा हूं कि सारे प्रकरण के Conclusion में आने में लगेगा। अब देखिए एक चर्चा, इंपॉर्टेंट चर्चा, इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूं, है ना, लेटेस्ट आर्टिकल है, पब्लिक डोमेन में है। Let me show you that, just a second. हाँ, this one, this one सुनिए। एनटीए ने अपने नोटिस में यह बताया है कुछ स्टेट्स का नाम लेके कि इन स्टेट्स में किसी प्रकार की कोई गड़बड़ियां नहीं हुई है, और उसी में से दो स्टेट्स है, महाराष्ट्र और तमिलनाडु। अब महाराष्ट्र के जो मिनिस्टर हैं, एजुकेशन मिनिस्टर, उनका क्या कहना है ये जरा समझते हैं। Talking about the issue, Maharashtra medical education minister Hasan Mushrif, है ना, तो सर ने क्या कहा है, the NEET exams were probably conducted after taking money. बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, है ना। The NEET examinations were conducted after taking money. The results are such that no student of Maharashtra will get admission for MBBS course in government or private college in state. इस प्रकार के रिजल्ट्स आए हैं कि भैया महाराष्ट्र में, मुंबई में तो हम भूल ही गए कि कोई बच्चा जो है वो गवर्नमेंट या मेडिकल, अच्छे मेडिकल कॉलेज में जा पाएगा। एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। इसके बाद, इसके बाद अगर हम बात करें तमिलनाडु की, तो यहां पे क्या कहना है जरा सुनिए। रिटायर्ड जज of Madras high court justice A K Rajan, Rajan sir क्या कह रहे हैं, has asked the Tamil Nadu government to take immediate steps on eliminate to eliminate the NEET examination through legal through legal or legislative procedures and make higher secondary examination marks the sole criteria। मतलब आपके बारहवीं के मार्क्स को सोल क्राइटेरिया बना दो, ऐसा कहा गया है। किनके द्वारा? Former justice A K Rajan sir के द्वारा।
और देखते हैं आगे क्या होता है। मैं आपको थोड़ा सा एक ब्रीफिंग देता हूं कि ये जो पूरी एग्जामिनेशन है ये शुरू क्यों हुई थी, वन नेशन वन एग्जामिनेशन का कॉन्सेप्ट क्यों शुरू हुआ था। क्योंकि पहले बच्चों को काफी ज्यादा समस्याएं होती थी। मध्य प्रदेश के बच्चे को यदि तमिलनाडु का कोई कॉलेज चाहिए तो उसको कई बार वहां के कॉलेज में जाके उस सेंटर पे जाके एग्जामिनेशन देनी पड़ती थी, जो कि वहां के लोकल बॉडीज कंडक्ट करवाती हैं। जैसे मैं बात करूं जिपमर की, तो जिपमर का एक सेपरेट पेपर होता था, तो बच्चों को जिपमर अलग जाना पड़ता था, एम्स का पेपर अलग होता था, कुछ और यूनिवर्सिटीज थी वो सेपरेट पेपर लेती थी, और फिर स्टेट लेवल पीएमटीज होती थी और सेंट्रल लेवल यानी एआईपीएमटी होती थी। तो इतनी सारी बॉडीज थी कि ये चीजें बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग थी, इसलिए कॉन्सेप्ट आया वन नेशन वन एग्जामिनेशन का, जो डेफिनेटली बहुत ही बढ़िया, बहुत ही वंडरफुल कॉन्सेप्ट था। लेकिन अब इसमें किस प्रकार की समस्याएं जा रही हैं वो हमारे सामने है, क्या समस्याएं जा रही हैं वो आपके सामने है, उन पे मैं कमेंट नहीं करूंगा, लेकिन जो पब्लिक नोटिस है, जो चीजें पब्लिक डोमेन में, उन पे जरूर कमेंट करूंगा। तो आइए करते हैं इनकी आज का जो डिस्कशन है उसकी शुरू शुरुआत। काफी ज्यादा डिसअपॉइंटिंग डिस्कशन रहा। देखो कुछ क्वेश्चंस इन्होंने भेजे। Question, what is the national testing, national eligibility cum entrance test? Just a second, हाँ चलिए ऊपर नीचे हो रहा है। What is the NEET? NEET क्या है उसका जवाब दिया कि भैया neet क्या है, कब स्टैब्लिश हुई, 2019 से ये जो अप्रूवल वगैरह आया, आपके काम की बात नहीं है, आगे बढ़ते हैं। What is the mandate of the NTA for the for the conduct of NEET? NEET के कंडक्ट के लिए भैया क्या मैंडेट है? तो उन्होंने कुछ जो है बताए हैं sections. As per the section 14 of National Medical Commission Act 2019, NEET has to be conducted as a common and uniform national eligibility cum entrance test. जैसा कि मैंने आपको अभी बताया ना थोड़ी देर पहले, अलग अलग यूनिवर्सिटीज, अलग अलग कॉलेज, अलग अलग समस्याएं, तो वही बता रहे हैं कि ये जितने भी कोर्सेज हैं, जितने भी डिसिप्लिन हैं, जैसे कि B D S, B M S, B H M S, M B B S, ये सारे एक कॉमन एग्जाम के थ्रू मिलेंगे और उस एग्जाम का नाम हमने दिया neet. बड़ी अच्छी बात है, लेकिन आप उसको प्रॉपरली कंडक्ट कहाँ करवा रहे हो, है ना? ठीक है। इसके बाद बताया कि नर्सिंग वगैरह जो है उसके भी एडमिशन आपको इसके थ्रू मिल सकते हैं। ठीक है, ये भी आपके इतनी काम की बात नहीं है और ये मुझे नहीं लगता कि कोई भी स्टूडेंट ये सवाल पूछ रहा है। भैया ये सवाल है ही नहीं, फालतू का टाइम पास कर रहे हो। अब देखो, when was the NEET 2024 conducted and the result of the same was declared? NEET कब कंडक्ट हुई, इसका रिजल्ट कब डिक्लेयर हुआ, सबको पता है। क्या कर रहे हो यार, ये कौन पूछ रहा है, कौन सवाल पूछ रहा है? ये मैं तो नहीं पूछ रहा हूं कि तुम लोग पूछ रहे हो कैसे सवाल, कौन पूछ रहा है ऐसा सवाल? और फालतू के सवाल फालतू के जवाब लिख के दे रहे हैं। The NEET conducted, the NTA conducted NEET for more than 24 lakh candidates in 4750 different centers located in 587 cities through, है ना, ऑन फिफ्थ ऑफ मे, और रिजल्ट आया इस, इस तारीख को। तो क्या करें इसका? ठीक है, मान लिए तो आपको पता है हमको इसमें नया तो कुछ है नहीं। What are the languages in which the NEET was conducted? पता है कुल मिला के तेरह भाषाओं में हुई थी, सबको मालूम है, है ना, कि अंग्रेजी के साथ साथ असमीज, बंगाली, इंग्लिश, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, मलयालम, मराठी, उड़िया, पंजाबी, तमिल, तेलुगु एंड उर्दू, ये सभी भाषाओं में हुई है। बहुत अच्छा, अच्छी बात है।
In how many cities was the NEET 2024 conducted? कितने सिटीज में ये neet हुई थी? भारत के साथ साथ कुछ कुछ आसपास के शहरों में भी हुई, देशों में भी हुई है, जैसे कि Abu Dhabi, Dubai, Bangkok, Colombo, Doha, Kathmandu, Kuala Lumpur and so on. कई सारे शहरों में, कई सारे बाहर के शहरों में भी हुई है, है ना। क्यों? क्योंकि बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि बाहर से भी इंडिया में आके पढ़ते हैं और बहुत सारे हमारे एनआरआई स्टूडेंट्स हैं जो कि अलग-अलग देशों में, अलग-अलग शहरों में बसे हुए हैं। Which are the other organizations which utilize the sources of NEET UG 2024? ये पूछ रहे हैं कि ऐसे और कौन से संस्थान हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि neet के स्कोर के बेसिस पे BDS, BHMS, BAMS और नर्सिंग बीएससी का भी एडमिशंस होते हैं। तो वही बता रहे हैं कि result of NEET UG 2024 may be utilized by other entities of central and state government in accordance with their respective eligibility criteria, other norms, applicable regulations, guidelines. अच्छी बात है। The result data will also be utilized for BSc nursing courses, है ना, और उसके फॉर्म्स वगैरह आ जाएंगे। तो अभी तक तो बातों को घुमाया जा रहा है, अभी तक चार पांच सवालों में मुद्दे पे नहीं आए हैं, है ना, मुद्दे की बात नहीं कर रहे हैं। होता है ना कि आप इधर उधर की बातें करो, थोड़ा माहौल डाइल्यूट करो। अरे भैया मेन बात पे आओ, नॉर्मलाइजेशन पे आओ, ग्रेस मार्क्स पे आओ, वो जो गड़बड़ियां हुई है, पेपर सवाई माधोपुर का कहाँ से निकला, क्यों निकला, उस पे आओ। और ये जो आपने बोला कि नहीं 25 लाख बच्चों के साथ गड़बड़ नहीं है, सिर्फ चौदह पंद्रह सौ बच्चों के साथ गड़बड़ है, उस पे डिस्कशन करो और आगे क्या करना है उसकी बात करो। ये आप हमारा खुद का और बच्चों का, उनके पेरेंट्स का, सबका टाइम वेस्ट कर रहे हो। लेक्चर छोड़ छोड़ के ये सब बनाना पड़ रहा है हमको, हमको भी कोई मजे नहीं आ रहे ये सब करने में। सुनो, ये सब करने का ना मुझे शौक है ना इसमें कोई मजा आता है, मुझे करना पड़ रहा है क्योंकि बच्चों जिनको पढ़ाते हैं, सुनो, जिनको पढ़ा रहे हैं, पढ़ा क्यों रहे हैं? ताकि बच्चा कॉलेज में जाए, मेडिकल कॉलेज में जाए। हमने पढ़ा दिया लेकिन वो जा नहीं पा रहा है क्योंकि आपने प्रॉब्लम क्रिएट कर दी, तो ये सब करना पड़ रहा है। मुझे भी कोई शौक नहीं है ये सब करने का। आप एक बार में अच्छे से एक डिस्कशन कर लो, डिबेट कर लो, ओपनली आ जाओ, बात कर लेते हैं, खत्म करते हैं बात, है ना। जो भी डिस्कशन है उसको बताओ, पब्लिक में लाके दो कि हाँ ये हो गया, कंक्लूड हो गया, बच्चों के साथ कुछ इनजस्टिस नहीं हुआ है, बात खत्म। अब देखिए, what is the role of NTA in the NEET UG 2024? ठीक है, the responsibility of NTA is to conduct the examination and declare the result based on the eligibility criteria provided by NMC. अच्छा, the candidate submitted their category as per the national category list and based on the same the result has to be declared, has been declared. The NTA has provided all India rank of the candidate and admitting authorities will draw a merit list. Oh ho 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 ho. ये बता रहे हैं कि हमने क्या किया है, हमारा काम क्या है, हमको ऑलरेडी मालूम है सर आपका काम क्या है और उसके बेसिस पे आपने रिजल्ट निकाला, लेकिन समस्या उस रिजल्ट में, problem is with that result. What are the highlights of the NEET UG 2024? Highlights of NEET UG 2024 में इन्होंने डेटा बता दिया कि कितने लोगों ने एग्जामिनेशन दी, फॉरेन कैंडिडेट्स कितने थे, फीमेल कैंडिडेट्स कितने थे, मेल कैंडिडेट्स कितने। भैया किसने पूछा ये, कौन पूछ रहा है? क्या तुम लोगों ने जो अभी आरटीआई भेजा या नहीं भी भेजा, या आपने जो भी क्वेश्चंस पूछे, जो मेल किए, क्या आपने ये सब सवाल पूछे? तो आठवें सवाल तक तो कोई काम की बात नहीं आई है। आगे बढ़ते हैं।
Is there an increase in the registration in the NEET UG? सबको मालूम है यार इंक्रीज है, हर साल बच्चों के नंबर बढ़ रहे हैं। बता दिया उन्होंने कि यस, सोलह दशमलव आठ पांच टोटल रजिस्ट्रेशन बढ़े, मेल में इतने परसेंट बढ़े, फीमेल में इतने परसेंट बढ़े। पीडीएफ शेयर कर दूंगा, देख लेना, इसमें भी कोई काम की बात नहीं है। How many seats, how many candidates have qualified the NEET UG 2024? Qualifying candidates की बता रहे तेरह दशमलव एक छह लाख बच्चे क्वालिफाई कर चुके हैं, 13.16 lakh. Who were the examination functionaries involved in the conduct of NEET UG 2024? ये पूछ रहे हैं कि who were the examination functionaries, समझिए, more than 2.13 lakhs examination functionaries including city coordinators, city superintendents, observer, deputy observer, invigilator etcetera. ये बोल रहे हैं कि किन लोगों ने देश भर में इस एग्जामिनेशन को कंडक्ट करवाने का जिम्मा लिया, तो उन्होंने बताया कि हमारे सिटी कोऑर्डिनेटर थे, सिटी सुपरिटेंडेंट्स थे, ऑब्जर्वर थे, डिप्टी ऑब्जर्वर थे और इन्विजिलेटर्स थे। ठीक है। In addition to this, the center control room was opened to monitor and facilitate the smooth conduct of the examination on the ground. ये बताना चाह रहे हैं कि हमने इतने सारे लोग नियुक्त करके रखे थे अलग-अलग जगहों पे, लेकिन उसके बाद भी हमसे गड़बड़ियां हो गई, ऐसा कहेंगे, बताएंगे। ठीक है। Which are the top 3 states and union territories, ठीक है, where the highest number of candidates were qualified. अब ध्यान देना, अभी अभी मैंने आपको एक नोटिस पढ़ के दिखाया था, एक न्यूज पढ़ के दिखाई थी महाराष्ट्र की, और एनटीए खुद बता रहा है कि भैया देखो जो तीन लोग हैं, जो तीन स्टेट्स हैं जिसमें सबसे ज्यादा कैंडिडेट्स ने क्वालिफाई किया, उनमें से एक महाराष्ट्र है। लेकिन महाराष्ट्र की स्थिति मैंने आपको बताई, ठीक है, मैं उस पर कमेंट नहीं करूंगा, मैंने आपको सिचुएशन बताई। इस डिस्कशन की शुरुआत में मैंने आपको महाराष्ट्र में क्या प्रॉब्लम्स चल रही है, महाराष्ट्र के एजुकेशन मिनिस्टर ने क्या स्टेटमेंट दिया, मैंने वो बताया। और यहां पे आप देखिए रजिस्टर्ड कैंडिडेट्स 28 लाख कितने बन रही है, सॉरी दो लाख एटी टू थाउजेंड, और अपीयर्ड two lakh seventy five thousand and qualified one lakh forty two thousand. बड़ा रेशो है। 2.8 लाख में से 1.42 लाख क्वालिफाई कर चुके हैं महाराष्ट्र में। उत्तर प्रदेश की बात करें तो 3.4 और वहां पे 1.6, 1.7 और 1.2। These are big ratios, big numbers. Okay, has the syllabus of NEET UG 2024 be revised? Syllabus की बात कर रहे हैं तो बता रहे हैं हाँ बिल्कुल किया रिवाइज, लेकिन फिर भी आपने डिलीटेड सिलेबस में से पूछा, उस पर आपने कोई आंसर नहीं दिया। यहाँ पे बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क आना चाहिए ना कि आपने सिलेबस रिवाइज किया तो जो सिलेबस में नहीं था उसमें से सवाल आपने क्यों पूछा, ये तो गलत बात है। अगली बात, अगली बात, अगली बात सुनो जरा। Did the candidate get the opportunity to challenge the provisional answer key? Yes, important point. क्या स्टूडेंट को ये अपॉर्चुनिटी मिली कि वो चैलेंज कर सकता है? तो आइए इनका जवाब पढ़ते हैं। एनटीए का response. NTA has opted a transparent system wherein the scanned copies of OMR of all the candidates, their responses, answer key and booklet code were hosted on the website in the candidates login account. बताया उन्होंने जो आपको प्रोसीजर बताया था ना कि हाँ आप अपना application number, date of birth वगैरह सब ये चीजें भरो और उसके बाद जो भी रिस्पॉन्स है उसको आप चैलेंज कर सकते हो। दो सौ रुपए का एक अमाउंट था पर क्वेश्चन।
तो what were they saying? Candidate were allowed to make challenge from 29th May to 1st of June. समय देके रखा है किस समय तक वो कर सकते थे। The question paper and recorded response along with the answer key were displayed on the website for verification by the examinees. After verification by the subject expert, the revised final answer key were published on the website on 3rd of June. इतनी बात हमको पता है, लेकिन अब यहां पे भी दो सवाल उठते हैं कि आपने किस बेसिस पे किन सवालों को आपने एक्सेप्ट किया, किन को रिजेक्ट किया। यार इस पर तो डिस्कशन होना चाहिए ना। मतलब ये तो वो बात हो गई, समझो कि मैंने बोला कि ये मतलब मान लो मैंने एक पेपर लिया, आपको लग रहा है कि इसमें 10 सवाल गलत हैं, तो मैंने बोला ठीक है 50 में से आपको जिन भी सवालों में लग रहा है कि गलती आप वो मुझे बताओ। आपने 10 सवाल भेजे, मैंने देखा, मैंने अपनी तरह से स्कैन किया, डिस्कशन किया कि ठीक है क्या गड़बड़ है, मैंने बोला ठीक है 2 में गलती थी या 1 में गलती थी। अब बाकियों का क्या, उन पे कोई डिस्कशन तो दो, कोई क्लैरिफिकेशन तो दो कि अगर आपने इसको कंसिडर किया है तो किस बेसिस पे किया है, नहीं किया है तो किस बेसिस पे रिजेक्ट किया है, इन पे आंसर्स आने चाहिए ना। This make sense, वरना इसका क्या, इसका क्या सेंस है, है? चलिए आइए चर्चा बढ़ाते हैं आगे। Did the candidate get any opportunity to view their OMR answer sheet? सुनना, yes, the scanned OMR answer sheet which was submitted by the candidate was shown. लेकिन आप पॉइंट समझो ना, पॉइंट ये नहीं है आपने बच्चे का रिस्पॉन्स उसको दिखा दिया, मान गए। आपने जिन सवालों को रिजेक्ट किया था उन पे आंसर चाहिए कि किन बेसिस पर रिजेक्ट किया। सिलेबस वाले पे आपने कोई आंसर क्यों नहीं दिया? एक जो बिल्कुल क्लियरली आंखों के सामने दिख रहा था कि अरे हाँ इसमें तो एक एनसीईआरटी में अलग दिया, दूसरे में अलग दिया, तब वहां पे आप फंस गए, वहां पे आप फंस गए ना, क्योंकि आपकी खुद की किताबों में अलग अलग दिया हुआ था, लेकिन बाकियों पे आपने कोई रिस्पॉन्स प्रॉपर दिया नहीं बच्चों को, तो ये तो गलत बात है। तो इस, इस आंसर को भी मैं एक्सेप्टेबल तो नहीं मानूंगा। ये भी मतलब बात को बस वही है कि खुद की बात को ढाकना छुपाने वाली चीज है ये कि हाँ हमने तो आपके रिस्पॉन्स आपको दिखा दिया, आगे तुम जानो तुम्हारा काम जाने। This is not done. अगली बात, What was the role of the grievance redressal committee in giving the compensatory marks for the time loss and why was it done? Few writ petitions were filed by the candidates है ना, for the NEET 2024 before the Honorable High Court for loss of exam time in the NEET 2024 exam at few centers. अब देखिए ये भी कितनी गलत बात है, फंडामेंटली ये बड़ी गलत बात है कि आपके पास कुछ बच्चों ने जो है, आप बता रहे हो कि few writ petitions were filed, कुछ लोगों ने पिटीशन फाइल कर दी। अब इमेजिन कीजिए भारत का मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो कि मिडिल क्लास है, जो कि गरीब है, उसको नहीं पता ये रिट के बारे में, पिटीशन फाइल करने के बारे में, और उसका आपने टाइम वेस्ट करवा दिया, उसका क्या?
उसका क्या? बहुत से बच्चे टच में ऐसे हैं जो कि स्कॉलरशिप पे पढ़ते हैं, ऑनलाइन में भी, जिनके लिए पाँच हज़ार रुपये भी अफोर्ड करना संभव नहीं हो पाता है, जिनके पास मतलब बताते हैं कि सर ये डेढ़ हज़ार दो हज़ार रुपये हैं, बड़े मुश्किल से हमने जुगाड़े हैं, बाकी आप मिला दो, हम लोग किसी तरह से तैयारी कर लेंगे। ऐसे बच्चे के लिए आप क्या कर रहे हो? आप कैसे इमेजिन कर सकते हो कि जिसके पिताजी एक बिल्कुल छोटे से मध्यम वर्गीय कर्मचारी हैं, वो हाईकोर्ट जाके पिटिशन फाइल करेगा अपने पंद्रह मिनट के लॉस के लिए? अरे वो तो रो रो के पागल हो गया बच्चा, समझो ना। तो ये ये तो मतलब आप सिर्फ उस उस स्टूडेंट की बात कर रहे हो जो एम्पावर्ड है, जिसके पेरेंट्स बहुत ज्यादा पढ़े लिखे, बहुत ज्यादा समझदार, जिनके पास पेइंग कैपेसिटी है, जिनके पास टाइम है, ये तो उन लोगों के काम की बात है ना, बाकियों का क्या? इस पे कौन जवाब देगा? ये गलत बात है, गलत बात है, बिल्कुल गलत बात है। Accordingly, a grievance redressal committee was formed which considered the grievance representation based on the factual report of the functionaries and CCTV footage from concerned examinations. The compen to compensate for loss of time, such candidates were compensate, compensated with compensatory marks. फिर से वेग स्टेटमेंट, फिर से वेग स्टेटमेंट कि ये बोल रहे हैं कि वो बच्चे जो लेट हुए थे उनने जाके जो है रिट वगैरह पिटिशन वगैरह फाइल करी और हमने फिर हमारी कमेटी बनाई चार लोगों की, है ना, और उन लोगों ने डिसाइड किया और मार्क्स दे दिए। कैसे दिए? One minute equal to how much marks? किस बच्चे का कितना मिनट का टाइम गया है? कुछ बच्चों के 45 मिनट का लॉस हुआ है, कुछ के 20 मिनट का लॉस हुआ है, उनके कंपनसेशन में आपने कितने मार्क्स दिए, किस बेसिस पे दिए हैं, ये कैसे, इसका गणित क्या बिठाया आपने, वो तो बताओ, वो तो बताना पड़ेगा ना। है? मतलब तीन घंटे का पेपर है, मान लो तीन घंटे का पेपर है, 720 मार्क का पेपर है, मेरा आधा पेपर छूट गया, तो क्या आप मुझे साढ़े तीन सौ मार्क दे रहे हो? क्या आप मुझे 400 मार्क्स दे रहे हो? 50 मार्क्स दे रहे हो? कितने दे रहे हो? पता तो चले किस हिसाब से दे रहे हो। उसका आपने कोई जवाब दिया नहीं। इतना लंबा नोटिस निकाला सर, पढ़, पढ़, बोलते बोलते गला सूख गया, लेकिन कोई काम की बात आपने दी नहीं। How were the compensatory marks calculated? ओ हो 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 हो, कंपनसेटरी मार्क्स कैसे कैलकुलेट हुए? The loss of examination time was ascertained and such candidates were compensated with marks based on their answering efficiency. अरे बाप रे बाप, कितनी सब्जेक्टिव बात ये बच्चों की आंसरिंग एफिशिएंसी सर ये कैसे कैलकुलेट करी, please tell me that. And time lost, देखो एक है ना, एक बात समझे ना, साइकोलॉजिकल बात, आप आंसरिंग एबिलिटी तब कैलकुलेट कर सकते हो जब आप दो बच्चों को सेम ग्राउंड पे खड़ा करो। आपने एक बच्चे को बोल दिया कि पेपर चालू कर ले और दूसरे बच्चे को आपने आधे घंटा वेस्ट करवाने के बाद बोला कि पेपर चालू कर। अरे उसको थोड़ी मालूम था कि आप जो है बाद में क्या कंपनसेशन करोगे नहीं करोगे, वो तो हड़बड़ा गया, वो तो घबरा गया, उसका पेपर बिगाड़ दिया आपने और बोल रहे हो कि आंसरिंग एफिशिएंसी के बेसिस पे हमने डिसाइड किया। सोचो ना, पर्सन एक्स पर्सन वाई।
दोनों एग्जामिनेशन हॉल में पहुंचे, दोनों ने पेपर लिखना शुरू किया, लेकिन एक ने तीन बजे पेपर लिखना शुरू किया और एक ने साढ़े तीन बजे पेपर लिखना शुरू किया। जिसने साढ़े तीन बजे लिखना शुरू किया उसको सपना नहीं आया कि आज से पंद्रह दिन के बाद जो ये लोग मुझे कंपनसेटरी मार्क्स देंगे। वो घबरा चुका है, वो हड़बड़ा चुका है, वो नर्वस है, उसकी एफिशिएंसी आपने बिगाड़ दी है। अब उसके लिए आप कैसे कैलकुलेट कर रहे हो ग्रेस मार्क्स, आपको बताना पड़ेगा। ये सिचुएशन समझनी पड़ेगी आपको, पहले ग्राउंड रूट की प्रॉब्लम समझनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये बता रहे हैं कि loss of examination time was ascertained and the candidates were compensated with marks based on the answering efficiency, फालतू की बात, and the time lost as per the mechanism slash formula established by Honorex Apex Court vide its judgment dated this date, है ना, in WP this much candidates, this much 1563 candidates were compensated for the loss of time. अब मैं ये कहना चाहता हूं कि जो 1563 कैंडिडेट्स हैं जिनको लॉस इन टाइम मिला है, सबसे पहले उनकी रिपोर्ट सामने निकाली जाए, उनके ट्वेल्थ क्लास के सा-, मार्क्स सामने निकाले जाएं, उनके स्कोर्स सामने निकाले जाएं, तब जाके ये डिसाइड हो पाएगा, ये पता चल पाएगा कि ये जो जजमेंट आया है, ये जो आपके द्वारा कैलकुलेशंस आए, पहले तो ये पता चलेगा कितने फेयर हैं। दूसरी बात, अगर ये अनफेयर है तो क्वेश्चन मार्क उठेगा कि क्यों। और यहाँ पे बच्चे की स्थिति समझना जरूरी है, हर बच्चे की अलग कहानी होगी। मैंने कहा ना, ये बहुत सब्जेक्टिव चीज है, आप जनरलाइज फॉर्मूला नहीं लगा सकते हो। एक के साथ 25 मिनट का टाइम वेस्ट हुआ, लेकिन वहां पे सेंटर ने उसको चिल्ला दिया, बोल दिया कि कुछ नहीं होगा, तेरी गलती है, तू क्यों लेट आया। वो घबरा गया, वो नर्वस हो गया। दूसरे को इन्विजिलेटर ने बोला कि बेटा ठीक है, चिंता मत कर, मैं तुझे आधा घंटा एक्स्ट्रा दे दूंगा। उसका स्टेट ऑफ माइंड अलग होगा, तीसरे के साथ अलग सिचुएशन होगी। आप जनरलाइज कैसे कर सकते हो? This is not acceptable. Technical बात बोल रहा हूं बिल्कुल, ठीक है। अगली बात, अगली बात, अगली बात, how can a candidate score 718 719? फालतू, एकदम गलत आंसर, कुछ भी है ना। Uh, were there any candidates beside 1563 who received compensatory marks? No, no. Question उठता है why and how. अगला, did 44 perfect score who benefited from the physics question with two correct answers also receive compensatory or grace marks? No. ये तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर आपने ऑलरेडी उनको 720 दे दिए तो भैया और ग्रेस मार्क्स के बाद क्या दोगे, कितने दे दोगे, 724 दे दोगे, ठीक है। इसी प्रकार से कुछ और महत्वपूर्ण बातें हैं, जैसे सीसीटीवी कैमरा की बात सुनो जरा, सुनो, डिस्कशन तो इस पर बहुत लंबा खिंच जाएगा, अब इस पर बोलने को आऊं तो इतनी बातें इसमें, लेकिन वही बात है ना कि कम समय आपका मुझे लेना है, बहुत ज्यादा टाइम इसमें लगाना नहीं है। अब ये पढ़ो ना, why the answer key was changed from one correct option to multiple correct answer for physics question. इसका आंसर दे रहे हैं to evaluate, uh, understanding of nuclear composition related. अच्छा, इ-, इन्होंने इसका आंसर दिया है, है ना, इन्होंने इसका आंसर दिया है क्वेश्चन का। अब आप ये समझो मालिक, आप इतने सालों से एनसीईआरटी में गलत चीज छाप के बैठे हुए थे, उसके बाद आपने चेंज किया और आपके कमेटी मेंबर्स को ये नहीं मालूम था कि वो चेंज हो चुका है। इतनी सी बात है, उसको ढाकने की कोशिश कर रहे हैं। अब उस पर क्या होता है ना, घुमाएंगे, बात करेंगे कि देखो एटम ऐसा बनता है, सबको मालूम है एटम क्या होता है, कैसे होता है, हर बच्चे ने बता दिया था कि गलत है, लेकिन आपको समय लगा इसको एक्सेप्ट करने में। जब तक बवाल नहीं उठा तब तक तो आप इसको भी एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे। ये क्वेश्चन मैंने 5 मई को बता दिया था, लो प्रूव करता हूं, ये देखो प्रूव करता हूं मैंने किस डेट पे बताया था। neet alchemy चैनल खोलते हैं, ठीक है, neet alchemy चैनल खोलते हैं, neet alchemy चैनल, ठीक है, ये हमने खोल दिया, Unacademy neet alchemy चैनल खोला, ये आ गया neet alchemy चैनल, ठीक है। अब इस neet alchemy चैनल में आप जाइए शॉर्ट्स पे, और ये शॉर्ट्स में आप लोग जाइए पीछे, ये शॉर्ट्स में आप लोग जाइए पीछे, ठीक है, शॉर्ट्स में आप लोग जाइए, कहाँ चले गए, अ, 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 एक सेकंड, बस एक मिनट का समय लूंगा, प्रूव करना है ना चीज। शॉर्ट्स में आप जाइए पीछे, शॉर्ट्स में आप जा रहे हैं पीछे, और पीछे जाइए, और पीछे जाइए, और पीछे जाइए, थोड़ा सा और, बस है ना, आ ही गए हम लोग, आ ही गए हैं, बस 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 बस, ये आ गए, ये देखो, ये ये देखो, ये ये तुम्हारा भाई खड़ा सामने, रिक्वेस्ट टू एनटीए, है ना, एक ये देखो, उसके अलावा एक ये देखो, तुम ये शॉर्ट देखो, ये शॉर्ट देखो। अब इसमें ये, इसको पॉज कर दो, पॉज कर दो इसको, पॉज, ये क्वेश्चन पढ़ो आप, ये वही सवाल है। अरे ये सवाल तो मैं पांच, पांच मई को बता चुका हूं, इस पे videos बना चुका हूं, सारी गड़बड़ियों के बारे में बात कर चुका हूं, लेकिन एनटीए को महीने भर का समय लगा, जबकि इतना बवाल नहीं उठा, जब इतने मुद्दे नहीं उठे, तब जाके उनकी नींद खुली कि चलो ठीक है, फिजिक्स में हमने जो इतनी बड़ी गड़बड़ कर दी उस पर तो मार्क्स दे दे, जबकि ये कब का कर चुका हूं मैं, कब की बात हो चुकी है, और उसके बारे में आप फिर ये रिजल्ट दे रहे हो, ठीक है, है ना। लेकिन ये, ये बात बहुत पहले हो जानी चाहिए थी, तुरंत एड्रेस होनी चाहिए थी, तुरंत इस पे आपको कार्रवाई करनी चाहिए थी, और मेरा मानना है कि इसको बोनस करना चाहिए था। कई बच्चों ने इसको देख के अटेम्प्ट ही नहीं किया है, कई बच्चों ने इसको देखा और इसको छोड़ दिया। उन बच्चों का क्या, उनके साथ तो गलत है ना, टेक्निकल बात बोल रहा हूं। जिन्होंने ए या सी मार्क किया उनको आपने दिया, लेकिन कई बच्चों ने छोड़ दिया क्योंकि उनको दिख रहा है कि इसमें गड़बड़ है। समझ रहे हो बात को? चलिए आगे बढ़ते हैं, let's take the discussion ahead. कुछ और सवाल हैं, सीसीटीवीज वगैरह की बात की है, बायोमेट्रिक्स की बात की है, ये आप लोग खुद एक बार रीड करना, है ना। इन शॉर्ट Conclusion ये कि जितनी बातें अभी तक बताई हैं ये हमको सेटिस्फैक्टरी कंक्लूडिंग नहीं लगी। आगे क्या चर्चा होती है, क्या बातें होती है, सारी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तब तक के लिए बने रहिए on this beautiful platform NEET Alchemy by Unacademy. Thank you, good bye, take care. I will share this PDF in the Telegram group. Bye.